Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे आज मैं vrat special, Sawan special आप बोल सकते हो, क्योंकि अभी सावन के सोमवार शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं आलू और साबूदाने के चीला या पराठा आप बोल सकते हो, जो कि बहुत ही हेल्दी और बहुत ही कम तेल में बन जाता है। तो यहाँ पे चलिए मैंने स्टार्ट करती हूँ। मैंने यहाँ पे एक कटोरी साबूदाना ले रखा है और इसको हल्का सा मैंने कपड़े से पोंछ के तब लिया है और इसको अब हम एक तवे पे रोस्ट करेंगे। इसको ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा भूनना है कलर चेंज होने तक, बस एक से दो मिनट तक इसको हल्के से भून लेंगे और इसको ठंडा करके ग्राइंडर जार में डाल के इसको पीस लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे अब ये ठंडा हो चुका है। अब इस ग्राइंडर जार में डाल के इसका दरदरा पेस्ट बना लेंगे, पीस लेंगे इसको हम। तो ये देखिए, और मैंने इसको बहुत ज़्यादा पीसा नहीं है कि बिल्कुल पाउडर फ्रेम में किया है, क्योंकि इसका हम चीला बनाने वाले हैं तो इसको हम भिगो के रखेंगे तब भी ये थोड़ा सा फूलेगा। और यहाँ पे मैंने एक आलू लिया है बड़े साइज़ में और ये मैंने कच्चा आलू लिया है, इसका भी हम अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इसमें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने थोड़ा सा जीरा ऐड किया है और ये मूंगफली को भून कर मैंने उसका पाउडर बना लिया, उसको भी हल्का सा दरदरा ही पीसा हुआ है। और हल्की सी ये धनिया है, कूटी हुई धनिया है, मैंने घर पे ही इसको बनाया हुआ है ताकि आप व्रत में खा सको। और यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स मैंने डाला हुआ है, थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग व्रत वाला नमक डाला हुआ है और दो तीन टेबल स्पून भर के इसमें हम दही ऐड करेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च कुटी हुई। जो चीज़ें इसमें मसाले आप नहीं खाते हैं व्रत में उसको आप स्किप कर सकते हो, उसके बगैर भी बना सकते हो। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो है अगर आपके पास व्रत का आटा है, जो सिंघाड़े का आटा होता है, कुट्टू का आटा है, उसको भी आप इसमें ऐड कर सकते हो, इससे भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मैं यहाँ पे दो तीन टेबल स्पून भर के मैं व्रत का आटा भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास आटा नहीं है तो इसके बगैर भी आप इसको बना सकते हो। और इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम ढक कर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से सेट हो जाएँ, मतलब अच्छे से फूल जाएँ। तो यहाँ पे बैटर हमारा जब तक रेस्ट कर रहा है, हम इसके साथ खाने के लिए चटपटी सी चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर और दो हरी मिर्ची ली है। अगर आप टमाटर नहीं डालना चाहते हो तो इसकी जगह आप जो है दही डाल के उससे भी बना सकते हो, जैसे आप अगर व्रत में टमाटर नहीं खाते हो। और यहाँ पे मैंने वही मूंगफली का पाउडर ऐड किया है और इसमें आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने चटनी बना ली है। अगर टमाटर व्रत में नहीं खाते हो तो आप उसकी जगह दही ऐड करके ये चटनी बना सकते हो। तो चटनी हमारी रेडी है। अब फटाफट से हम एक रायता भी बना लेते हैं। पराठे और चीला के साथ रायता तो बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने एक कटोरी दही ली है, उसमें मैंने थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च, एक हरी मिर्च और एक उबला हुआ आलू ऐड कर दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिए और ये झटपट सा हमारा रायता टेस्टी सा बन गया। तो अब चलिए हम पंद्रह मिनट हो चुके हैं, और अब हम अपना साबूदाना का चीला बना लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बैटर काफ़ी थिक हो चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा और पतला करेंगे। बैटर को ना बहुत ही ज़्यादा पतला रखना है, ना बहुत ही ज़्यादा मतलब थिक रखना है। थोड़ा सा इतना हो कि इसको तवे पे अगर आप फैलाएँ तो ईज़िली ये फैल जाए, बस इतना ही। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, इसमें अब थोड़ा सा बिल्कुल ऑयल डालेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ होने वाला है। तो आप देख सकते हो। और इस पर दो तीन कलछिल भर के बैटर को ऐड कर देंगे और हल्का सा इसको प्रेस कर देंगे, ये ईज़िली अपने आप ही फैल जाता है। इसको फैलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और इसको ढक कर हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। इसको हम तब तक टच नहीं करेंगे जब तक ये नीचे से बिल्कुल अच्छे से पक ना जाए, वरना पलटने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। एक दो पराठा आप बनाओगे तो बहुत ईज़िली बन जाता है। फ़र्स्ट टाइम ट्राई करने पे थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है इसको पलटने में। तो आप देख सकते हो मैं दोनों साइड से इसको अच्छा गोल्डन ब्राउन कर कलर आने तक ढक ढक कर ही अच्छे से पकाई हूँ। तो आप देख सकते हो मैं दोनों साइड से इसको उलट पलट के बहुत अच्छे से पकाऊंगी। तो यहाँ पर एक चीला हमारा बनके रेडी हो गया है। तो इसको हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसी तरीके से मैं आपको दूसरा चीला भी बना के दिखाती हूँ। ये देखिए, तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे तेल ऐड किया, फिर से एक दो कलछिल मैंने यहाँ पे बैटर रखा हुआ है। क्या करना है, चीले को बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और ढककर आप इसको पकाओगे तो बहुत ईज़िली और बहुत ही आराम से पक जाता है और पकने में इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा होता है, अच्छा होता है। और यहाँ पे आप इसको सोमवार के व्रत में, नवरात्रि के व्रत में, किसी भी फास्ट में इसको बना सकते हो इसलिए। तो चीला हमारा बन के रेडी है, तो अब इसको हम सर्व कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने टेस्टी सी चटनी बनाई है और रायता। I hope आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी सी पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Take care, bye bye, thank you, thanks for watching, take care, bye bye.